नमस्कार। BSNL, ISRO, shipping corporation of India के बाद अब भारतीय रेलवे की बारी है। सरकार ने फैसला किया है कि भारतीय रेलवे का निजीकरण की प्रक्रिया जो है, प्राइवेटाइजेशन की जो प्रक्रिया है, उसे शुरू कर दिया जाए। निजी हाथों में सौंपने का फैसला है ये। पहली बार ये खुल कर ऐसा फैसला लिया गया है रेलवे के प्राइवेटाइजेशन का। 109 रूट्स पर एक सौ इक्यावन प्राइवेट पैसेंजर चले, ट्रेन चलाने के लिए निजी जो प्राइवेट कंपनियां उनसे प्रपोजल मांगा गया है। उसके अलावा ये 35 साल तक चलेगा। ये जो जिसको भी लाइसेंस मिलेगा वो 35 साल का लाइसेंस मिलेगा, जिससे इन्हें भारत सरकार को उम्मीद है कि 30,000 करोड़ रुपए इकट्ठे होंगे। इसे जो भी ट्रेन्स आएंगी प्राइवेट ट्रेन्स, उनको ऑपरेट भारतीय रेलवे के ड्राइवर और गार्ड ही करेंगे, लेकिन प्राइवेट पार्टीज़ ही इन ट्रेनों के मतलब जो फाइनेंस होगा या उसको ख़रीदना होगा और रख रखाव की जिम्मेदारी उठाएगी। 109 रूट्स पर चलने वाली इन सभी ट्रेनों में कम से कम 16 कोच होंगे और इनकी ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार 160 किलोमीटर घंटा होगी, प्रति घंटा होगी। इसके पीछे का मकसद ये बताया गया कि नई तकनीक का विकास होगा, ट्रांजिट टाइम कम होगा, नई नौकरियां पैदा होंगी। कैसे होंगी हम नहीं जानते। बहरहाल जो काम की बात है वो ये है कि पिछले साल अक्टूबर के महीने में भारत की केंद्र सरकार और नीति आयोग ने, जो केंद्र सरकार के तहत ही आता है, उन्होंने एक टास्क फोर्स बनाने का फैसला किया था ड्राइव द प्रोसेस नाम से। और 7 जनवरी को मिनिस्ट्री और गवर्नमेंट नीति आयोग ने एक ड्राफ्ट भेजा था कि 100 से 50, पहले पहले 50 रूट की जिक्र हुआ था, फिर 100 रूट तक बढ़ाने की बात की गई थी। अब बुधवार का जो वक्तव्य आया उसके अलावा उसमें ये कहा गया, उसके मुताबिक private entity shall pay to Indian Railways fixed haulage charge, every charges per actual consumption and share in gross revenue determined through a transport transparent bidding process. जो प्राइवेट पार्टी होगी जिसको ये लाइसेंस मिलेगा वो फिक्स्ड हॉलेज चार्ज देगी। हॉलेज माने जो प्रति किलोमीटर जो सारे रेलवे के रिसोर्सेज हैं जो इस्तेमाल होते हैं उनका, उसकी कीमत वो देगी। स्टेशंस हमारे हैं, जनता के पैसे से बने हुए हैं, पटरियाँ हमारी हैं, हमारे पैसे से बनी हुई हैं, बाकी सिग्नल्स वगैरह जो भी रेलवे का होता है वो सब हमारा है, हमारे पैसे से बना हुआ है। बहरहाल मैं आपको और आगे बताऊं, इसमें नीलामी का तरीका अपनाया जाएगा और जो उनका प्रॉफिट होगा, रेवेन्यू होगा, जो प्राइवेट कंपनी है उसका एक हिस्सा दिया जाएगा। अब ये देखा जाएगा कि कौन सी कंपनी कितना प्रॉफिट देने का फैसला करती है, उसके आधार पर ही नीलामी का लाइसेंस, नीलामी तय होगी और लाइसेंस दिया जाएगा।
इस पर विपक्षी पार्टियाँ जो हैं, उन्होंने बहुत एतराज़ जताया है। अधीर रंजन हैं चौधरी जो विपक्ष के नेता हैं कांग्रेस के, उन्होंने कहा है कि now the government is in a desperate mood to sell a great chunk of one of our largest national asset Indian Railways. Privatization can not be construed as a panacea of railway malady, is the inefficiency of the railways itself. अब सरकार ने फैसला कर लिया कि रेलवे को भी बेचना शुरू कर दो और जो प्राइवेटाइजेशन होता है, निजीकरण होता है, वो हर मर्ज़ की दवा नहीं हो सकता। रेलवे में जो निकम्मापन है, करप्शन है, इनएफिशिएंसी है, नाकाब काबिलियत की कमी है, उसको दुरुस्त किया जाए। उसके अलावा प्राइवेटाइजेशन से किराए बढ़ेंगे ऐसे वक्त में जब कोरोना की वजह से और कोरोना लॉकडाउन की वजह से, नोटबंदी की वजह से हमारी अर्थव्यवस्था बैठ चुकी हुई है, बहुत ही ज़ालिमाना किस्म का मजाक है हमारे लोगों के साथ कि महँगी टिकटों से रेलवे का सफ़र करो। राहुल गांधी ने Twitter पर एक जुमला छोड़ दिया कि रेल गरीबों की एकमात्र जीवन रेखा है, सरकार उनसे ये भी छीन रही है, जो छीनना है छीनिए, लेकिन याद रहे देश की जनता इसका भी करारा जवाब देगी। वैसे ये प्राइवेटाइजेशन का जो पूरा तरीका है, फॉर्मूला है, ये दो देश पहले भी अपना चुके हैं। ब्रिटेन में सन तिरानवे में प्राइवेटाइजेशन हुआ था और वो कामयाब नहीं हुआ। तो इस वक्त दोबारा से उस पर सोच विचार चल रहा है कि वापस उसको नेशनलाइज कर दिया जाए या पार्शली नेशनलाइज कर दिया जाए। जापान में जो वहाँ रेलवे की प्राइवेटाइजेशन हुआ था, वहाँ पर ये कामयाब हुआ था क्योंकि वहाँ की जो आबादी है बहुत ही घनी है। जापान क्षेत्रफल के इलाके में, क्षेत्रफल के मामले में छोटा देश है, शहरों की आबादी बहुत घनी है, बहुत ही छोटे छोटे घर होते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर ये काम कर गया। और साथ ही में जो प्राइवेट कंपनी को लाइसेंस दिए गए थे उनको ये भी इजाज़त दी गई कि वो दूसरे बिजनेसेस में भी अपना गतिविधि कर सकते हैं, जो जैसे सर्विसेज हुई, केटरिंग हुई, उन सब में वो कर सकते हैं। बहरहाल सवाल ये उठता है कि क्या हमारी सरकार भारत और इंडिया का एक और उदाहरण पेश करने जा रही है कि जो भारत है वो गरीब गुरबा के लिए है, उन मज़दूरों के लिए है जो पैदल भी अपने घरों को गए, लोअर मिडिल क्लास के लिए है, मिडिल क्लास के लिए भी है, जो जिनकी नौकरियाँ बहुत बड़ी तादाद में, बहुत बड़ी संख्या में गई हैं। जो अमीर हैं वो तो अमीर हैं, उनको कुछ नहीं हो रहा, वो तो इस पर भी कमाई कर रहे हैं आज के इस संकट में भी। लेकिन क्या ये भारत और इंडिया का जो डिवाइड है उसको और बढ़ाना नहीं है? ज़रा सोचिए। आने वाले नवंबर में Bihar में विधानसभा के चुनाव होने हैं और बीजेपी अभी से तैयारी में जुट गई है। और पिछली दफ़े जब अमित शाह ने एक रैली की थी तो उसमें ऐसा कहा गया था, तेजस्वी यादव ने कहा था कि बहत्तर हज़ार एलईडी स्क्रीन्स का इस्तेमाल हुआ था, ख़रीदी गई थी। अब वो ख़रीदी गई थी या किराए पर ली गई थी, बहरहाल बहत्तर हज़ार एलईडी स्क्रीन्स का इस्तेमाल हुआ था virtual rally के लिए। अभी जो चीफ इलेक्शन ऑफिसर हैं Bihar के, उन्होंने एक ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई और उसमें यही कहा कि virtual rally के ज़रिए उन्होंने भी अपना दिखाया झुकाव कि उसके ज़रिए हो सकता है। इलेक्शन कमिश्नर सुशील चंद्रा कह चुके हैं कि वर्चुअल रैलीज़ के बारे में सोचना पड़ेगा कि उन्हीं के ज़रिए चुनाव प्रचार हो, लेकिन जितनी भी छोटी पार्टियाँ हैं उन्होंने इसका विरोध किया है। छोटी पार्टियों में मैं आपको बता दूं, आरजेडी है लालू यादव वाली, सीपीआई है, सीपीआईएम है, एनसीपी, बीएसपी और आरएलएसपी है। उनका ये कहना है कि जो डिजिटल कैंपेनिंग होती है उससे कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलेगी, क्योंकि जो पार्टियां बड़ी हैं उनके पास ज़्यादा संसाधन हैं। जैसे बीजेपी सबसे अमीर पार्टी है इस वक्त, कांग्रेस उसके बाद आती है, तो इनके पास तो संसाधन हैं, रिसोर्सेज हैं, ये एलईडी स्क्रीन्स ले सकती हैं, ख़रीद सकती हैं या किराए पर ले सकती हैं, ठीक है ना। लेकिन ये छोटी पार्टी के पास नहीं है। उन्होंने ये कहा है कि बजाय वर्चुअल रैलीज़ के ये किया जाए कि छोटी छोटी मीटिंग, जैसे पहले हुआ करता था, नुक्कड़ मीटिंग्स होती थी, छोटी छोटी मीटिंग हो जो सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करते करते हों। लेकिन इलेक्शन कमीशन का आइडिया ये भी है कि इस दफ़े हर बूथ पर एक हज़ार वोटर अलाउ किए जाएँ। पहले सोलह सौ वोटर अलाउ किए जाते थे और जो पैंसठ से ज़्यादा की उम्र के लोग हैं और वो कोविड पॉजिटिव पाए गए उनके लिए पोस्टल बैलेट का इंतज़ाम किया जाए। बहरहाल एक बात और उभर कर सामने आती है जो अमित शाह ने अपनी वर्चुअल रैली में कही थी कि अब लालटेन का ज़माना गया, अब एलईडी का ज़माना है। अभी Bihar जैसे गरीब प्रदेश में बता रहे हैं एलईडी का ज़माना है। लालटेन जैसे सब जानते हैं हम, आरजेडी लालू यादव की पार्टी का चुनाव चिन्ह है, तो उस पर उन्होंने एक तरह से तंज किया था कि लालटेन का ज़माना गया, अब एलईडी का ज़माना है। जिस प्रदेश में लाखों की तादाद में मज़दूर वापस पहुँचे हों, पैदल चल के, रेलवे की पटरियों पर चलते हुए, बसों के ज़रिए या जैसे भी ट्रकों से लिफ्ट मांगते हुए या ट्रकों को मनमानी कीमत अदा करते हुए पहुँचे हों, जिनके पास गांव में काम ना हो सिवाय मनरेगा के या कुछ, वो भी काफ़ी नहीं है, जहाँ आत्महत्या की खबरें आ रही हों, वहाँ पर ये कहना कि एलईडी का ज़माना आ गया है, मतलब जहाँ केरोसिन तेल खरीदने के पैसे ना हों, वहाँ ये कहना कि एलईडी खरीदने एलईडी का ज़माना आ गया है, लालटेन का ज़माना चला चला गया है, हमारे हिसाब से ये भी एक बहुत ही ज़ालिमाना मजाक है Bihar की गरीब जनता के साथ। पंद्रह साल नीतीश कुमार का शासन, पंद्रह साल लालू यादव का शासन, तीस साल में Bihar कितना पीछे चला गया है ये आप खुद जानते हैं। आपने देखा होगा लोग मास्क तो पहनते हैं लेकिन अमूमन ऐसे पहनते हैं। बहुत से लोग मास्क को सिर्फ मुंह तक पहनते हैं, बहुत कम लोग हैं जो मास्क को पूरे चेहरे तक पहनते हैं। अब जो कोरोना के ड्रॉपलेट्स हैं, जो ड्रॉपलेट्स हैं, हम सब जानते हैं कि वो मुंह, नाक या आंख के ज़रिए फेफड़ों में प्रवेश कर सकते हैं। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, मेरे दोस्त हैं डॉक्टर अनूप मिश्रा, पद्मश्री डॉक्टर अनूप मिश्रा, इनका, इन्होंने ये लिखा है कि please tell others to wear mask properly and make this hashtag trending. It's urgently needed to shield all of us from this surging disaster. ये जो आपदा बढ़ती जा रही है, कुछ लोग तो इसमें अवसर ढूंढ रहे हैं बेशक, लेकिन जो आपदा बढ़ती जा रही है इससे बचने का जो इकलौता तरीका हमारे सामने है, एक तो ये है, बाकी हाथ धोने का तो है ही। तो मास्क पूरी तरह नाक ढक तक, नाक ढकने तक पहने। इनका जो हैशटैग है wear a mask be a mask warrior, ये हैशटैग है Twitter पर, wear a mask be a mask warrior, ये करना, इसको आगे से आगे बढ़ाइए। हुआ क्या था कि ये सैर के लिए जाते हैं सुबह, मैं तो खैर सेल्फ क्वारंटीन में हूँ, मुझे ज़रूरत नहीं है। सैर के लिए जब ये सुबह जाते हैं तो इस तरह से लोगों को मास्क पहने देखते हैं, किसने यहाँ तक पहना हुआ है, किसने सिर्फ यहाँ तक पहना हुआ है, बहुत कम लोग यहाँ तक पहनते हैं। जब ये लोगों को टोकते हैं, कहते हैं कि नहीं ऐसा मत करो, तो लोग बहस करना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए इन्होंने पब्लिक इंटरेस्ट में ये हैशटैग शुरू किया है। हो सके तो आप भी इसे आगे बढ़ाइए। और अब हमेशा की तरह, रोज़ की तरह आज के शो का समापन, आज मैं फिर दुष्यंत कुमार की कविता पढ़ रहा हूँ। दुष्यंत कुमार कहते हैं, बाढ़ की संभावनाएं सामने हैं, बाढ़ की संभावनाएं सामने हैं और नदियों के किनारे घर बने हैं। कितने वल्नरेबल हैं। बाढ़ की संभावनाएं सामने हैं और नदियों के किनारे घर बने हैं। चीड़ वन में आंधियों की बात मत कर, चीड़ के जंगलों में, चीड़ वन में आंधियों की बात मत कर, इन दरख्तों के बहुत नाजुक तने हैं। इस तरह टूटे हुए चेहरे नहीं हैं, इस तरह टूटे हुए चेहरे नहीं हैं, जिस तरह टूटे हुए ये आईने हैं। आपके कालीन देखेंगे किसी दिन, आपके कालीन देखेंगे किसी दिन। इस समय तो पाँव कीचड़ में सने हैं, इस समय तो पाँव कीचड़ में सने हैं। और वो फिर कहते हैं कि जिस तरह चाहो बजाओ इस सभा में, मौजूदा हालात जो हैं उन्होंने उस पर तंज किया है बहुत साल पहले ही एंटिसिपेट करके। जिस तरह चाहो बजाओ इस सभा में, हम नहीं हैं आदमी हम झुनझुने हैं। जिस तरह चाहो बजाओ इस सभा में, हम नहीं हैं आदमी हम झुनझुने हैं, हम नहीं हैं आदमी हम झुनझुने हैं। नमस्कार।
अब खबरें पाइए सबसे पहले हमारे मोबाइल न्यूज एप्लीकेशन पर। Android या iOS प्लेटफॉर्म पर जाइए, HW News Network को सर्च कीजिए, डाउनलोड कीजिए और अपनी सुविधानुसार भाषा का चयन कीजिए। खबरों की भीड़ में अपने काम की खबर पाते रहिए।